नमस्कार साथियों, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बेहतर होंगे। और mp deled को लेकर के एक जो इम्पोर्टेंट अपडेट जहां तक मुझे पता चला है, मतलब अंदर से बात पता चली है कि इस बार जो 4th round की हम लोग बातें लगातार कर रहे हैं, वो 4th round मेन राउंड के तौर पर रहेगा या फिर जैसे कि पिछले सालों में सीएलसी होता आया है वैसा चलेगा। इन बातों को लेकर के बहुत ज़्यादा चर्चाएं चल रही हैं। तीसरी एक और बात इसको समझें आप, ये उन बच्चों के लिए मैं बोल रहा हूँ जिन लोगों ने डायरेक्ट एडमिशन के नाम पर किसी को पैसा दे दिया है, वो लोग समझें इस बात को। देखिए, पहली बात तो आपको किसी को पैसा देना नहीं चाहिए था, और अगर आपने पैसा दे भी दिया है और सामने वाला अगर आपसे कह रहा है कि मतलब एडमिशन आपका हो गया, तो आप उससे वैलिड प्रूफ मांगिए कि वैलिड प्रूफ क्या है कि मेरा एडमिशन हुआ है। बात समझिएगा। तीसरी बात ये कि एमपी गवर्नमेंट ने क्लियरली इस बार मना कर दिया था, सीधे-सीधे तौर पे मना कर दिया था कि कोई भी डायरेक्ट एडमिशन चलेगा नहीं। तो अगर आप किसी को पैसे दे दे रहे हो जस्ट because कि उसने बोल दिया है कि मतलब मैं करा दूंगा, और आपने इस नाम पे अगर उसको पैसे दे दिए, तो आप ये समझिए कि आपने एक बहुत बड़ी गलती कर दी। और अभी भी जो लोग पैसे देने के मूड में हैं किसी को कि मतलब मैं किसी को पैसे दे दूं तो मेरा एडमिशन हो जाए, तो मैं आपको सिरे से मना करूंगा कि आप ऐसा बिल्कुल मत करिएगा, बिल्कुल भी मत करिएगा। क्लियर कट मैं आपको बता दे रहा हूँ, ऐसा मत करिएगा। इसकी वजह से आपका लॉस हो जाएगा, पैसे का तो लॉस होगा ही होगा होगा, ऊपर से जो मेंटल डिप्रेशन आएगी, जो एक एंजाइटी टाइप की सिचुएशन बनेगी, वो सब आपको झेलना पड़ जाएगा। ठीक है। 4th round के नाम पर देखो, 4th round तो ऑटोमेटिकली ये बात तो सबको पता होनी चाहिए कि ये डिले होकर के आएगा, मतलब इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है कि मतलब मेन राउंड की तरह आ जाए रेगुलर, तो वो तो आएगा नहीं, डिले होकर के आएगा। लेकिन प्रॉब्लम ये फंस रही है कि इसको मेन राउंड के तौर पर कराया जाए, सीएलसी करा लिया जाए, या फिर कुछ को छूट दी जाए डायरेक्ट एडमिशन की। तो ये तो तीसरा जो ऑप्शन बनता है अपना डायरेक्ट एडमिशन वाला, ये तो मतलब पॉसिबल नहीं। अब दो तरह से चल सकता है, या तो इसको मेन राउंड के तौर पे कंसिडर किया जाए या फिर इसको सीएलसी राउंड के तौर पे सीएलसी के तौर पे सीटें भर लें ये लोग। तो जहाँ तक मेरा मानना है या फिर जहाँ तक मुझे ऐसा लगता है कि CLC round के होने के पॉसिबिलिटीज़ ज़्यादा नज़र आ रहे हैं, क्योंकि मेन राउंड अगर ये लोग कराएंगे भी तो एक बहुत बड़ा जो एक डिस्क्रिपेंसी टाइप का निकल करके आया है कि कई सारे ऐसे कैंडिडेट मेरे जानकारी में आए हैं जिनकी लो परसेंटेज थी, सेवेंटी सेवेंटी टू परसेंट के आसपास है इनका, इसके बावजूद भी इनको कॉलेज मिल गए हैं। और कुछ ऐसे भी कैंडिडेट निकल करके आए हैं जिनका मतलब एटी परसेंट तक है, लेकिन उनको अभी तक कॉलेज अलॉट नहीं हुआ, ऐसा करके। तो समझो ये खेल गया है। एक तो ये आपकी गलती हो सकती है और या फिर ये सिस्टम की गलती है। तो आपकी गलती कैसे है ये मैं आपको समझा दे रहा हूँ, पूरा ध्यान से सुनेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि आपने गलती कहाँ की। जब हम अपना चॉइस फिलिंग करते हैं, जब हम अपने कॉलेज को डालते हैं, तो मोस्टली हम लोग क्या करते हैं, मतलब जहाँ हम हमारा रेसिडेंशियल इलाका है, जहाँ हम रह रहे हैं, उसी के आसपास में क्या करते हैं हम लोग कि कॉलेज जो होते हैं उनके नाम वगैरह डाल देते हैं, ठीक है, बिना ये देखे कि मतलब कितनी सीटें उसमें खाली हैं, कितनी क्या नहीं। तो आप जब ऑर्डर बनाते हो ना, जब आप ऑर्डर बनाते हो, लाइक आपने पहला चॉइस भरा, फिर आपने दूसरा चॉइस भरा, फर्स्ट भरा, सेकंड भरा, थर्ड भरा, फोर्थ भरा, समझिएगा। तो आपने फर्स्ट पे वो कॉलेज डाल दिया जिसमें सीटें कम थी, ठीक है, आपकी परसेंटेज अच्छी खासी थी लेकिन सीट्स कम थी। आपने शुरुआत के जो दो तीन चार कॉलेज आपने चूज़ किए, इनमें सीटें अगर कम हैं और आपने अगर इनको चूज़ कर लिया है तो डेफिनेटली ये तो आपको मिलने से रहा, लेकिन at the same time low percent वाला कैंडिडेट जिसने ऐसे कॉलेज को चूज़ किया है जिसमें सीट्स जो हैं वो ज़्यादा बची हुई हैं, तो डेफिनेटली प्रेफरेबली उसको लो परसेंट पे वो सीट मिल जाएगी, लेकिन हाई परसेंट पे भी आपको ये कॉलेज नहीं मिलेंगे क्योंकि इनमें सीट कम थी। तो ये केस हुआ है बहुत सारे बच्चों के साथ इस साल, ठीक है। क्योंकि आप देखिए, आप, मैं ये नहीं कह रहा कि मतलब आपके पास नॉलेज नहीं है, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ मैं, लेकिन स्टिल इन सब चीज़ों में जो एक्सपर्ट होते हैं वो एक्सपर्ट से आपको एक बार ज़रूर एडवाइस लेनी चाहिए थी। जब आप अपनी चॉइस फिलिंग कर रहे थे तो आपको एक बार एक्सपर्ट से एडवाइस ले लेनी चाहिए या फिर एक्सपर्ट से बात, वो राय ले लेनी चाहिए, आपको मिल लेना चाहिए कि भाई मतलब मैं कर रहा हूँ तो कैसे मेरे लिए सही रहेगा कैसे नहीं। इससे क्या होता है कि आपको जल्दी से कॉलेज अलॉट हो जाता है। और एक और बात मैं तुम्हें बता दूं कि देखो यार, अगर कॉलेज अलॉट हो गया तब तो तुमसे कॉलेज वाले जेन्युइन फ़ीस मांगेंगे, ठीक है। लेकिन अभी क्या है कि बहुत सारे ऐसे बच्चों की क्वेरीज है कि सर मैं क्या डायरेक्ट एडमिशन के लिए जाऊं, मैं क्या डायरेक्ट एडमिशन करा लूं, तो मैं फिर मना कर रहा हूं, डायरेक्ट एडमिशन नहीं होता भाई, डायरेक्ट एडमिशन नहीं होता। और अगर कोई तुमसे कह रहा है कि डायरेक्ट एडमिशन कराओ, मैं पैसे दे दो, मैं करा दे रहा हूँ, तो ये सब गलत बातें हैं, सब फालतू फर्जी बातें हैं, कोई डायरेक्ट एडमिशन नहीं होता, एक्सेप्ट एक केस बनता है और वो है minority college. Minority status college जो भी हैं उसमें डायरेक्ट एडमिशन के लिए आप जा सकते हो। लेकिन आप एक बात सुन लो, अगर माइनॉरिटी के लिए आप कॉलेज के लिए जा रहे हो तो डेफिनेटली वो लोग आपसे एक्स्ट्रा चार्ज डिमांड करेंगे। लाइक एक साल का हो सकता है वो आपसे सेवेंटी से एटी के तक की डिमांड कर डालें। मतलब यार जन <laughs> थोड़ा सा अगर समझे ना तो अस्सी हज़ार रुपये में तो तुम्हारी दोनों साल की पढ़ाई हो जाएगी अगर तुम सही तरीके से एडमिशन लेते हो, काउंसलिंग के थ्रू एडमिशन तुमको मिलता है तो अस्सी हज़ार में तो तुम दोनों साल पढ़ लोगे। लेकिन अगर तुम्हें लगता है कि मैं डायरेक्ट एडमिशन ले लूँ, पता नहीं 4th round C L C क्या चक्कर है क्या नहीं, तो एक चीज़ समझो कि आपसे डायरेक्ट एडमिशन के नाम पर मांगा जा सकता है लगभग लगभग अस्सी हज़ार रुपया एक साल का, और ये अमाउंट बढ़ भी सकता है, ये समझिए, इनका प्रयास करिए, ये अमाउंट इंक्रीज़ भी कर सकता है। इसीलिए ये कहा जाता है कि आप लोग चॉइस फिलिंग करने से पहले किसी एक्सपर्ट की राय लें, कॉलेज का प्रॉपर अरेंजमेंट कैसे करना है, ऑर्डर में कैसे लेकर के आना है, कैसे जल्दी कॉलेज मिलेगा, ये सब चॉइस फिलिंग ऑर्डर पे डिपेंड करता है। खैर, तो still we are waiting for the C L C round, either for the C L C round और फॉर द नेक्स्ट राउंड। तो देखते हैं कि 4th round के नाम पर क्या आता है, 4th round के नाम पर मेन राउंड आता है या फिर सी एल सी आता है। लेकिन आएगा तो ज़रूर, क्योंकि तीसरा जो ऑप्शन बचता है जो कि डायरेक्ट एडमिशन का, तो अगर वो कॉलेज को दे दिया गया कि भाई तुम जो बची हुई सीटें हैं उस पर डायरेक्ट एडमिशन करा लो, तो फिर तो ये समझ लो कि यार मतलब ये जो स्टेप लिए थे ये सारे स्टेप बर्बाद हो जाएंगे, क्योंकि डायरेक्ट एडमिशन का लोचा जहाँ आया तो फिर ये मनमाने रूप से पैसे मांगेंगे कॉलेज वाले। कोई कहेगा नब्बे हज़ार ला के दो, कोई कहेगा एक लाख ला के दो, जो मन करेगा वो पैसे मांगेंगे, है ना। तो डायरेक्ट एडमिशन का तो चांस है नहीं, तो जो भी है वो या तो सी एल सी या फिर 4th round. और जो भी होना होगा मैं आपसे बता दे रहा हूँ विद इन दिस वीक, इसी वीक के अंदर हो जाना है, ठीक है। इस वीक के अंदर, इस वीक के अंदर चाहे सी एल सी आ जाएगा, चाहे मेन राउंड के नाम पर 4th round आ जाएगा, ठीक है। तो इस वीक तक आप वेट करो, डेफिनेटली इस वीक में आपको अच्छी न्यूज़ मिलने वाली है। वीडियो क्लास तक अगर आप हो और मुझे सुन रहे हो तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका मुझे सुनने के लिए। और अगर 4th round आता है, चॉइस फिलिंग ऑर्डर से रिलेटेड आपको कोई क्वेरी आती है तो डेफिनेटली आप मुझे अप्रोच कर सकते हो, मैं आपके लिए अवेलेबल रहूँगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, जिससे मैंने अभी तक हज़ारों बच्चों की क्वेरीज को सॉल्व किया है, ठीक है। और अगर आप मेरे थ्रू अपना चॉइस फिलिंग ऑर्डर करवाते हो तो डेफिनेटली एक नॉमिनल चार्ज रहेगा, रहेगा, रहेगा मेरा, जिसके बेसिस पे मैं ये सब करता हूँ, ठीक है। तो इतना था मेरे पास, अब देखते हैं कि आगे क्या होने वाला है। बाकी तब तक के लिए अपडेटेड रहिए, वीडियो पे बने रहिए। Thank you.